नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की J Pride M Tablet का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है। J Pride M Tablet को कैसे लेना चाहिए? और J Pride M Tablet की वज़से क्या side effects हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे कि J-Pride M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए J-Pride M एक ब्रैंड नेम है J-Pride M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है J-Pride M टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन ग्लिमेपिराइड और मेटफोर्मिन होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली J-Pride M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है J-Pride M टैबलेट का उप्योग टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है J-Pride M टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को कम करती है शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़ह से किड्मी डैमेज हो सकती है आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है शुगर लेविल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरन में किया जा सकता है पर ये डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को नियंतरन में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफस्टाइल वखान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेविल को नियंत्रण में किया जा सकता है यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में जेप्राइड एम टैबलेट की वज़़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में जेप्राइड M टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे दस्त होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, वजन का बढ़ना, घूप कम लगना, मूँ के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स जेप्राइड M टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. इसके अलावा J-Pride M Tablet की वज़े से शरीर का बलड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की J-Pride M Tablet को कैसे लेना recommended होता है। J-Pride M Tablet को सुबा breakfast के समय खाना खाते समय बीच में लेना recommended होता है। या J-Pride M Tablet को खाना शुरू करने से तुरन पहले लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में J-Pride M1 Tablet को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं। लेकिन शरीर में ब्लड शुगर की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्टर डोज को बढ़ा कर J-Pride M2 Tablet को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह दे सकते हैं। J-Pride M Tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। J-Pride M Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको J-Pride M Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की J-Pride M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रन में करने के लिए आपको J-Pride M Tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए। चिन्ता व तनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप 1 डाइबिटीज होने पर, कोई सर्जरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर जेप्राइड M Tablet को लेना recommended नहीं होता है। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको जेप्राइड M Tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका जेप्राइड M Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप तोमेंट करके पुछ सकते हैं।